हाल ही में ग्रिह मंत्राले ने NCB, CBI, RBI और अन्य कानून प्रवरतन निकायों जैसी एजेंसियों के अधिकारियों का रूप धारण करते हुए ब्लैक मेल और डिजिटल गिरफतारी में लगे साइबर अपराधियों के बारे में चेतावनी जारी की है ये साइबर अपराधी आम तौर पर पीडितों को कॉल करते हैं और दावा करते हैं कि वे ड्रग्स या नकली पास्पोर्ट जैसी अवैध वस्तूओं वाले पार्सल में शामिल हैं वे पुलिस स्टेशनों या सरकारी कार्यालयों की तरह दिखने के लिए डिजाइन किये गए स्टूडियों का उप्योग करते हैं और असली दिखने के लिए वर्धी पहनते हैं कभी-कभी वे यह भी सूचित करते हैं कि पीडित का कोई करीबी या प्रिय व्यक्ति किसी अपराध या दुर्घटना में शामिल पाया गया है और उनकी हिरासत में है ऐसे कथित केस में समझोता करने के लिए पैसे की मांग की जाती है कुछ मामलों में पीडितों को डिजिटल अरेस्ट का सामना करना पड़ता है और उनकी मांग पूरी न होने तक पीडित को स्काइप या अन्य वीडियो कॉन्फरेंसिंग प्लेटफॉर्म पर धोखे बाजों के लिए उपलब्ध रहने पर मजबूर किया जाता है ग्रिहम अंत्राले के तहट भारतिय साइबर अपराध समन्वे केंद्र आई-फोर-सी ने भी माइक्रोसॉफ्ट के सहयोग से ऐसी गतिविधियों में शामिल एक हजार से अधिक स्काइप आईडी को ब्लॉक कर दिया है इसके अलावा साइबर जालसाजों द्वारा उपयोग किये जाने वाले सिम कार्ड, मोबाइल उपकरणों और म्यूल खातों को भी ब्लॉक किया जा रहा है नागरिकों को इस प्रकार के साइबर अपराद के बारे में सतर्क रहने और जागरूकता पहलाने की सलाह दी जाती है ऐसी कॉल आने पर व्यक्तियों को तुरंत घटना की सूचना अपने नजदी की पुलिस स्टेशन या साइबर क्राइम हेल्प लाइन नंबर 1930 पर देनी चाहिए और सहायता के लिए www.cybercrime.gov.in पर जाना चाहिए